सभी को नमस्कार। यह तो हम सभी जानते हैं कि महाभारत कौरवों और पांडवों के संग्राम की कथा है और कौरव और पांडव ये भाई हैं एक दूसरे के, यह भी सर्वविदित तथ्य है महाभारत के आधार पर। कौरव सौ हैं, पांडव पाँच हैं। इनका जन्म कैसे हुआ, इसको लेकर विचित्र आख्यान महाभारत में है और उनकी अलग अलग तरह से व्याख्या भी की जाती रही है। महाभारत पर आचार्य वीर नारायण पांडुरंगी ने 2014 में एक संगोष्ठी संकल्पित की थी और उस संगोष्ठी के आयोजन के पूर्व उन्होंने आमंत्रित विद्वज्जनों को कुछ सामग्री भेजी थी। संगोष्ठी आयोजित नहीं की जा सकी, पर उस सामग्री में जो मेरे पास भी आई थी, आस्को परपोला का एक शोध पत्र था। आस्को परपोला का शोध पत्र on the historical background of the Sanskrit epics इस शीर्षक से journal of American Oriental Society के 122वें अंक के दूसरे खंड में सन 2002 में यह प्रकाशित हुआ। पांडुरंगी जी का आशय कदाचित यह था कि इस, इस शोध पत्र पर भी कुछ बात उस संगोष्ठी में होगी। आस्को परपोला फिनलैंड के विद्वान हैं, जाने माने भारतविद हैं और हेलसिंकी विश्वविद्यालय में साउथ ईस्ट एशियन स्टडीज़ के विभाग में वे प्रोफेसर इमेरिटस रहे हैं। इस शोध पत्र में जो मूल प्रतिज्ञा है, हाइपोथीसिस है, वह यह है कि पांडव महाभारत में थोपे गए पात्र हैं, मूलतः वे कुरुवंशी नहीं हैं। इसके लिए वेदों में जो सर्पयज्ञ के उल्लेख हैं उनका हवाला, वैदिक साहित्य में जो सर्पयज्ञ के, नागयज्ञ के या सर्पसत्र के उल्लेख हैं उनका हवाला आस्को परपोला देते हैं। वैदिक सर्पयज्ञ में नागों के पुरोहित और राजा भाग लेते हैं और जन्मेजय इनमें से दो अध्वर्युओं में से एक हैं, ऐसा परपोला पंचविंश ब्राह्मण और बौधायन श्रौत सूत्र के साक्ष्य के आधार पर बताते हैं।
ये संदर्भ मैंने मिलाए नहीं हैं। इन संदर्भों के आधार पर उनका कहना यह है कि जन्मेजय एक अध्वर्यु थे और ब्राह्मण पृष्ठ धृतराष्ट्र ऐरावत भी इसमें सम्मिलित थे। अब परपोला करते यह हैं कि वे यह मानते हैं कि जिस जन्मेजय का उल्लेख पंचविंश ब्राह्मण पंचविंश ब्राह्मण और बोधायन श्रौत सूत्र में अध्वर्यु के रूप में हुआ है, वही जन्मेजय है जो परीक्षित का पुत्र है और नागयज्ञ करा रहा है। वासुदेव शरण अग्रवाल बताते हैं कि धृतराष्ट्र वैदिक काल में पहले हो चुके थे और जन्मेजय भी वैदिक काल में एक हो चुके हैं। एक जन्मेजय नहीं है, तीन जन्मेजयों का उल्लेख भारत भारत सावित्री नामक अपने ग्रंथ में वासुदेव शरण शरण अग्रवाल करते हैं। पर यह एक तरह से भ्रम परपोला पैदा करते हैं कि महाभारत के कतिपय पात्र वैदिक साहित्य में उल्लिखित हैं। और यह जो सर्पसत्र वैदिक साहित्य में वर्णित है, उसमें नाग जाति के पुरोहित वह यज्ञ करा रहे हैं। धृतराष्ट्र ऐरावत ब्राह्मण पुरोहित है। इस सब के आधार पर परपोला कहते हैं कि Dhritarashtra is not only a Kuru king but also an ancestor of the snakes sacrificed at the Sarpa Satra. यह तो बहुत ही उटपटांग बात हो जाती है। धृतराष्ट्र कौरव राजा भी हैं, जो कि नियोग से उत्पन्न विचित्र वीर की संतान भी हैं, और वे ही नागों के भी वंशज हो जाते हैं, जिनकी की बलि दी जा रही है वैदिक सर्प सर्पसत्र में। ये एक मूर्खता का नमूना मेरी दृष्टि से है। परीक्षित के पुत्र जन्मेजय जो नाग यज्ञ करते हैं, उसमें धृतराष्ट्र परीक्षित के पितामह और अभिमन्यु के पिता अर्जुन के चाचा हैं। तीन पीढ़ियाँ उनसे पीछे हैं। अब इस जन्मेजय के नागयज्ञ में धृतराष्ट्र कैसे उपस्थित हो जाते हैं? इस जन्मेजय को और वैदिक काल के जन्मेजय को अभिन्न मान लेते हैं परपोला, ऐसा मुझे लगा। उनका शोध पत्र ही बड़ा भ्रांतिजनक है और उसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं निकलता, मैं नहीं पढ़ा करता इस तरह के मूर्खतापूर्ण शोध पत्र। और यही लोग हमारा उपहास भी करते हैं कि भारत के विद्वानों को शोध पत्र कैसे लिखा जाता है आता नहीं, हम कैसे रेफरेंस देते हैं। इसमें क्या बढ़िया रेफरेंस दिए उन्होंने, एक साथ ब्रैकेट में दस दस विद्वानों के शोध पत्रों के डेट, सन, शोध पत्र इस पत्रिका में छपा उसके साथ हवाले परपोला साहब जिस तरह से देते हैं।
और हम लोग इस तरह से साइंटिफिकली शोध पत्र नहीं लिखते हैं। इसके लिए उपहास मैं इसको झेल चुका हूँ। मैंने वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस कराई है। विदेशी विद्वानों का क्या रुख रहता है? तीन हज़ार उसमें उपस्थित हुए बारहवीं, बारहवां विश्व संस्कृत सम्मेलन जो राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान के के तत्वावधान में मेरे संयोजकत्व में आयोजित हुआ था। तो इन लोगों का क्या रुख रहता है, पूरे करस्पॉन्डेंस में मैं देखता रहा। तो मतिभ्रम इनको इतना अधिक है, मूल ग्रंथ अच्छी तरह से पढ़ते नहीं हैं, लेकिन थ्योरीज बहुत अच्छी तरह से बिल्डअप करते हैं। तो थ्योरी बिल्डअप क्या की है कि पांडव भारत के बाहर के हैं, उसके लिए प्रमाण ये हैं। तो एक प्रमाण यह निकाला गया कि वैदिक साहित्य में जन्मेजय हैं, धृतराष्ट्र हैं, लेकिन पांडव उल्लिखित नहीं हैं, इसलिए पांडव वैदिक काल के बाद आते हैं और अपनी नासमझी को महाभारत पर बेहिचक आरोपित करते हुए परपोला कहते हैं, the Mahabharata thus both preserves and distorts middle Vedic traditions connected with Janamejaya and Parikshit. Janamejaya और परीक्षित जो कि वैदिक पात्र थे, उनको महाभारत ने यहाँ नीचे उतार करके और धृतराष्ट्र को भी उसमें जोड़ जाड़ करके यह सब डिस्टोर्शन कर दिया है। इतनी सी समझ क्या नहीं हो सकती थी कि एक धृतराष्ट्र और एक जन्मेजय वैदिक काल में हो चुके हैं और इनके मूल वंश अलग अलग हैं। वो वहाँ पर अध्वर्यु है, वो नागों का अध्वर्यु हो सकता है और ये यहाँ कुरुवंश का है। इतना जहाँ तक मैं समझ पाया, ये बड़ा जटिल शोध पत्र है, क्योंकि भाई विदेशी विद्वान का लिखा हुआ है। हम लोगों की सीमित बुद्धि में उन लोगों का विवेचन कैसे आ सकता है। अब महान विद्वानों के उल्लेख इसमें हुए हैं। परपोला के अनुसार वैदिक वांग्मय में महाभारत के पात्र उल्लिखित हैं। जन्मेजय और धृतराष्ट्र का उल्लेख इसमें आ गया, पांडवों का कहीं उल्लेख नहीं हुआ। इसके आधार पर परपोला अपने पूर्व के प्रथित यशस्क यूरोपीय संस्कृतविदों का संदर्भ देते हुए एक थ्योरी या मान्यता यह निर्मित करते हैं कि पांडव महाभारत के कथानक में आरोपित पात्र हैं और वे बाहरी वे बाहरी हैं। King Pandu and the five Pandavas are never once mentioned in any Vedic text. इसके लिए वेबर अठारह सौ तिरपन में उनका कोई शोध पत्र आदि होगा, फिर हॉपकिंस उनका 1901 में कोई शोध पत्र आदि होगा, फिर होर्श उनका कोई शोध पत्र होगा, फिर ब्रोकिंगटन उनको तो मैं देखता रहा हूँ, एडिनबरा में भी मिला, दिल्ली में भी आए, खूब साथ उनका रहा है, जानता हूँ क्या वो संस्कृत बोलते हैं और क्या लिखते हैं। उन्नीस सौ अंठानवे में उनके शोध पत्र का हवाला देते हुए पांडु और पाँच पांडव वैदिक साहित्य में कहीं नहीं आते, इसको साबित किया गया है। तब इन लोगों के अनुसार यह सब जो हुए, वेबर, हॉपकिंस, हॉर्श, ब्रोकिंगटन आदि, इनके अनुसार धृतराष्ट्र, जन्मेजय और परीक्षित तो वैदिक काल में हैं और पांडव।
वैदिक कालीन भारत में कहीं भी नहीं है। अब कुछ बातें साधार हैं। ये सब लोग, ये सब जो कह रहे हैं ये लोग, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न महाभारत में अनुत्तरित रह जाते हैं। एक तो प्रश्न जो मेरे मन में आता रहा है कि पांडव भी यदि कुरुवंश में हुए तो दुर्योधन आदि को तो कौरव कहा गया, और इनको कौरव क्यों नहीं कहा गया कहीं भी? इनको सदैव पांडव ही कहा गया। तो इनका वंश क्या है? क्या केवल पांडु का ही वंश इनका है? क्या ये महान कुरु के वंश में नहीं है? जो भरत से जो वंश चला आ रहा है, जिसमें कुरु हुए, जिसमें ययाति भी हुए, ययाति की संतानें हुई, कुरु हुए, कुरु यदु इत्यादि द्रुह्यु, ये सब ये महान वंश, इनको कहीं भी कौरव नहीं कहा गया, सदैव ये पांडव ही बने रहे हैं। अब महाभारत के सारे वर्णन के अनुसार शांतनु इसी वंश में हुए, भीष्म भी कुरुवंश में हुए, धृतराष्ट्र भी इसी वंश में हुए और पांडु भी इसी वंश में हुए। फिर नियोग से धृतराष्ट्र जन्मे, नियोग से पांडु जन्मे। तब पांडु की संतानों को केवल पांडव ही कहा गया, कौरव उनको कहीं नहीं कहा गया। अब परपोला अपनी थीसिस निर्मित करते हुए कहते हैं कि पांडव जो कि पांडु की संतानें हैं, वे कौरव नहीं हैं और वे कौरवों से यहाँ आकर के, बाहर से आकर के युद्ध करते हैं, उनको परास्त कर देते हैं, तब अपने आप को वे ग्राफ्ट करते हैं कौरव वंश में और अपने आप को उसमें आरोपित करने के लिए पूरा महाभारत फिर वे लिखवाते हैं। इसके लिए परपोला जी के अनुसार उन्होंने इतनी दूरगामी रणनीति पहले से तैयार की कि वे आए, फिर इस देश के लोगों में जो प्रथित सम्राट थे उनकी पुत्रियों से उन्होंने विवाह किया। पांचाल देश में पांचाली कृष्णा द्रौपदी से विवाह हुआ और मद्र देश की राजकुमारी माद्री से पांडु ने विवाह उसके पहले किया। इसके बाद कुरुओं को उन्होंने नेस्तनाबूद कर दिया। इसके लिए कोई शब्द है उसमें, और हस्तिनापुर उन्होंने हथिया लिया। तब अपने आप को उन्होंने आरोपित किया। Consolidate their rule. The victorious Pāṇḍavas let themselves be grafted into Kuru genealogy and be represented as cousins of their former foes. Kaurava जो उनके शत्रु थे, उनके फिर वे चचेरे भाई बन गए। इस प्रकार से इस बात के समर्थन के लिए फिर से वेबर अठारह सौ बानवे फला फला शोध पत्र का फला पेज, श्रोडर अठारह सौ सतासी, हॉपकिंस अठारह सौ निवासी, ये सब इतने महान विद्वानों की परंपरा परपोला जी के साथ है। वासुदेव शरण अग्रवाल का उल्लेख तो कर नहीं सकते, चिंतामणि विनायक वैद्य जिन्होंने महाभारत और पुराणों पर कार्य किया है उनका उल्लेख क्यों करेंगे? गिरिधर शर्मा चतुर्वेदी जो इतने बड़े पंडित हैं उनका उनको पता ही नहीं होगा। वी एस सुकथनकर का ही हवाला कहीं नहीं देते। महेंद्रे की तो बात दूर रही। ये सब बड़े विद्वान हैं, इनके सामने ये लोग तुच्छ हैं, पर दबदबा इनका रहा। मुझे कोई लेने देना इनसे नहीं रहा, लेकिन महाभारत फिर भी अनेक प्रश्न उठाता है और उन पर चर्चा तो की जानी चाहिए। परपोला के अनुसार पांडव इस पूरे परिदृश्य में तब उपस्थित होते हैं जब वैदिक काल समाप्त हो चुका है, जबकि ये लोग वैदिक काल में हैं, धृतराष्ट्र जन्मेजय आदि। और जब उन्होंने क्रश कर दिया, क्रश शब्द आया है उनके शोध पत्र में कुरुओं को, और कुरुओं के जो पूर्वी सीमा पर पड़ोसी थे उनके साथ वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए, तब उनको चिंता हुई कि हम अपने आप को इसमें स्थापित करें और अपने अपना लेजिटिमाइजेशन करें, अपने युक्ति युक्त युक्तिकरण करें यहाँ पर होने का, तब उन्होंने ये सब किया। इसके लिए कुछ प्रमाण जो परपोला ने दिए हैं, वो एक तो पांडव मूलतः ईरानी हैं, इसके लिए प्रमाण यह है कि बहुपतित्व की प्रथा इनमें प्रचलित है। उसका हवाला युधिष्ठिर भी देते हैं, जब द्रुपद बहुत विचलित हो जाते हैं, उन्हें बताया जाता है कि जिस द्रौपदी को अर्जुन ने प्राप्त किया स्वयंवर की शर्त जीत करके, वह तो अंततः पाँच भाइयों से ब्याही जा रही है। तो वे कहने आते हैं युधिष्ठिर से कि ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? तब युधिष्ठिर समझाते हैं कि यह एक बहुमान्य प्रचलित प्रथा रही है और कहाँ प्रचलित रही है इसके लिए वो प्रांत बताते हैं। ईरान नहीं कहते हैं युधिष्ठिर, पर परपोला जी का कहना है कि ईरान में यह प्रथा प्रथा प्रचलित थी, पोलियांड्री जो है वहां रही है प्राचीन काल में। दूसरा, शव को पेड़ पर लटकाने की प्रथा इन लोगों में प्रचलित थी, प्राचीन ईरानी यह प्रथा रही है। पांडवों ने ऐसा कब किया मुझे नहीं मिला, महाभारत फिर से पढ़ने पर कहीं कोई उल्लेख मिल जाए या परपोला जी ने कोई संदर्भ दिया हो, उनका बहुत लंबा शोध पत्र है।
यह प्रथा शव को न दफनाया जाए, न जलाया जाए, बल्कि उसको छोड़ दिया जाए कि पक्षी उसको खा लें। यह बहुत ही अच्छी सम्मान्य प्रथा रही है। ये केवल ईरान की प्रथा नहीं है। ये हमारे देश में अनेक आदिम जनजातियों में यह प्रथा प्रथा प्रचलित रही है और इसका मैं बहुत सम्मान करता हूँ। मैंने इस पर अन्यत्र लिखा है, क्योंकि वो गृध्रों को अपना शरीर दे देते थे। गृध्रों का बहुत सम्मान करते थे, गीधों का। गरुड़ जाति के पक्षी जटायु संपाति जिसमें हुई, तो उन्होंने किस तरह से मनुष्य जाति की मदद की है, वो एक पूरी जाति रही होगी और किस तरह से मनुष्य के सहायक रहे हैं और ये बचाते रहे हैं पूरी सभ्यता को, मनुष्य जाति को, इन पर्यावरण को बचाते रहे हैं। तो इसलिए वो आदिवासी लोग मरने के पश्चात अपना शरीर उनको सौंप देते हैं, जो कि बहुत ही स्वस्थ प्रथा है। वह मुक्ति के लिए बहुत अच्छा उपाय है। मेरा शरीर उनके काम आ जाए, यह तो बहुत ही अच्छा होगा यदि मेरा भी शरीर इस तरह से काम आ जाए मेरे लिए भी, तो मैं तो इसको उत्तम समझूँगा। तो यह ईरान में केवल रही और भारत के जनजातियों में नहीं रही, ऐसा भी नहीं कह सकते। दूसरा परपोला यह कहते हैं कि ये मूलतः जो ईरानी थे पांडव, ये घुसे भारत में और उत्तरी सीमांत से ये घुसे, आरंभ में विराट नगर में छिप कर के रहे। तो विराट नगर में जो कि जयपुर के पास कोई पीर गाँव है, उसको उसको वो लोकेट करते हैं और वहाँ ये लोग छिप कर के रहे। उसको फिर कथानक इन्होंने किस प्रकार से और ने धोखा दे करके पांडवों को निकाला, इस रूप में उसको पल्लवित किया। So if the Pāṇḍavas were foreigners of Iranian affinity coming to India around 800 to 400 BC, ये उनका समय है उनके अनुसार पांडवों के आने का, 800 ईस्वी पूर्व के लगभग, बुद्ध के कुछ ही पहले ये लोग घुसे, ऐसा वे कहते हैं। Do they have any counterpart in the archaeological record? In my opinion, Parpola ji अपने ही शोध पत्र का हवाला देते हैं जो उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में कभी छापा था। A good match in the megalithic culture first attested around 800 BC. पुरातत्व के चूँकि ये विद्वान रहे हैं तो पुरातत्व के साक्ष्य देते हैं। अब वो कैसे साक्ष्य हैं ये पुरातत्व के विद्वान बता सकते हैं, लेकिन ये लोग बाहर से आए और 800 ईसा पूर्व के आसपास और आर्कियोलॉजिकल पुरातात्विक साक्ष्य हैं इस बात को बताने के लिए। वासुदेव शरण अग्रवाल और चिंतामणि विनायक वैद्य यह मानते हैं कि यह जो वर्तमान कलेवर में महाभारत है, यह रोमहर्षण की देन है। व्यास ने तो 8800 श्लोकों का मूल जयाख्य संहिता।
आठ हज़ार आठ सौ श्लोकों की जया, जयाख्य संहिता या जय संहिता प्रणीत की। फिर उन्होंने आदेश दिया वैशंपायन को कि इसको जन्मजय को सुनाओ तो वैशंपायन जन्मजय के संवाद के साथ उसका कुछ जो पल्लवन हुआ वह चौबीस हज़ार श्लोकों का भारत भारत संहिता उससे निर्मित हुई। और फिर रोमहर्षण को वैशंपायन ने कहा कि वैशंपायन ने रोमहर्षण को प्रदान किया, रोमहर्षण को बुलाया शौनक आदि ऋषियों ने और नैमिषारण्य में उसको सुनाया, उसको वे पल्लवित करते गए। तब वह लगभग एक लाख श्लोकों का जो महाभारत बना तो चौबीस हज़ार से लगभग चार गुना जो हो जाता है महाभारत, वह तो रोमहर्षण का किया हुआ है। और इसमें फिर रोमहर्षण ने जो कुछ किया है वही हमारे सामने है। ऐसा तब मूल महाभारत में क्या था और रोमहर्षण ने क्या किया, यह प्रश्न तो बना रहता है। इस दृष्टि से महाभारत का अध्ययन भी जब करते हैं तो प्रश्न तो उठते हैं। एक और पांडु को पांडु रोग से ग्रसित बताया गया है। जब वे उत्पन्न हुए तो डर के मारे आँखें मीचली रानी ने तो अंधे हुए धृतराष्ट्र, भय से पीली पड़ गई तो पांडु उत्पन्न हुए, वो पांडु रोग से ग्रस्त थे। दूसरी ओर यह भी कहा गया कि जब उनका राज्याभिषेक हुआ, क्योंकि धृतराष्ट्र अंधे थे, उनको राजा नहीं बनाया जा सकता था, तो पांडु को राजपद दिया गया, तो वे परम प्रतापी सम्राट हुए। यह भी चित्रित किया गया है, वे दिग्विजय के लिए गए, उनका बड़ा दुराधर्ष प्रताप था। काशी, सुम और पुंड देश के राजाओं को पराजित उन्होंने किया। पांडु रूपी अग्नि में भस्म भस्मसात हो गए ये राजा, यह भी महाभारत में कहा गया है। फिर यही पांडु अचानक घोषणा करते हैं कि मैं मृगया के लिए जाता हूँ। मृगया के लिए जाते हैं तो अपनी दोनों रानियों को साथ लेकर के चले जाते हैं। फिर मृगया ऐसी करते हैं वे कि मृग महीनों महीनों बीत जाते हैं, इधर सौ कौरव जन्म ले लेते हैं और ये मृगया ही कर रहे हैं। फिर यह आता है कि वे अचानक वानप्रस्थ हो जाते हैं और वे घोषणा करते हैं कि मैं वानप्रस्थ का जीवन व्यतीत करूँगा। शापग्रस्त भी इस बीच हो जाते हैं, कोई औरत संतान उनके उत्पन्न नहीं हो सकी। तब इसमें किंचित पांडु का जितना वृत्तांत है उसमें थोड़ा विरोधाभास प्रतीत होता है। अब जो युक्ति युक्तिकरण उसका रोमहर्षण की दृष्टि से किया जाए या महाभारत के जो विद्वान हैं जो उसकी संगति बिठाएँ, लेकिन ये प्रश्न उठते हैं। और वासुदेव शरण अग्रवाल जो भारत सावित्री में आख्यान प्रस्तुत करते हैं, इस प्रसंग पर वे टीका नहीं करते हैं। ऐसा लगता है कि थोड़ा सा बच कर के चलते हैं। कुंती के कथनों के अनुसार वे यह बताते हैं कि कुंती ने मंत्रों से धर्म, वायु और इंद्र का आवाहन किया तो युधिष्ठिर, भीम और अर्जुन उत्पन्न हुए। फिर माद्री ने भी जब अनुरोध किया तो माद्री को वह मंत्र उसने दे दिया और माद्री ने माद्री ने अपनी हड़बड़ी में दो अश्विनी कुमारों का आवाहन किया तो उसको दो युगल पुत्र हुए। इसकी आदि भौतिक व्याख्या यदि की जाए।
तो यही होगा कि मंत्रों से तो गर्भधारण नहीं होता, पुरुष होगा, जैसा भैरप्पा अपने पर्व उपन्यास में बताते हैं कि वो उस प्रदेश से, हिमालय के उस पार कोई प्रदेश है, उससे इंद्र आते हैं, कुंती के रूप पर रीझते हैं और कुंती के साथ समागम इनका होता है और पांडु अनुमति इसके लिए दे देते हैं। तो यह केवल परपोला की कल्पना नहीं है, भैरप्पा साहब की भी कल्पना यही है। दूसरी ओर पांडु और कुंती का जो संवाद है, उसमें पांडु कहते हैं कि चूँकि मेरे से संतान तुम्हें नहीं हो सकती, इसलिए तुम नियोग के द्वारा संतान उत्पन्न कर लो। तब कुंती इस पर आपत्ति करती हैं कि ऐसा मैं कैसे कर सकती हूँ। तब पांडु कहते हैं कि उत्तर कुरु में यह प्रथा प्रचलित है और स्त्रियाँ प्राचीन काल में भी स्वतंत्र थीं, विवाहित स्त्रियाँ अपनी मर्जी से अन्य पुरुष के साथ संयोग करने के लिए, और उत्तर कुरु में तो अभी भी ऐसा है और हम यहाँ रह रहे हैं तो हम ऐसा कर सकते हैं। ऐसा पांडु अपनी बात को संगत ठहराने के लिए कहते हैं। तो इससे बहुत सारे ए, सूत्र निकलते हैं कि वास्तव में क्या हुआ और कैसे युक्त युक्तिकरण इस पूरी घटना का किया गया। यह प्रश्न है और विचारणीय प्रश्न है, पर इससे सहमत होना तो कठिन है, जो परपोला की मान्यता है कि ईरान से ये लोग आए थे, पांडव लोग। और इन लोगों का पूर्वाग्रह पूरा यह रहता है कि आर्य भारत में बाहर से आए। सिंधु घाटी सभ्यता पर भी परपोला ने बहुत काम किया है। सिंधु और हड़प्पा की सभ्यता पर उनका बड़ा काम है, प्रकाशित बहुत हुआ है। वो द्रविड़ियन सभ्यता मूल रूप से है, जिसको कि आर्यों ने, जो हमलावर थे, उन्होंने नष्ट किया। यही कुल मिलाकर के आख्यान, नैरेटिव ये लोग खड़ा करते हैं। तो इसलिए एक पूर्वाग्रह तो ये लेकर के चलेंगे ही कि पांडव बाहर से आए और वे ईरान के हो सकते हैं, आर्य भी ईरान से आए, फिर यह मान कर के चलेंगे। तो इन सब बातों का तो अब कोई महत्व नहीं रहा हम लोगों के लिए। और बाद में जो पुरातत्व के साक्ष्य हैं, जो साक्ष्य पुरातत्व के दे रहे हैं, वे भी अब पुराने पड़ चुके हैं। उनसे भी बहुत सारे जो नए तथ्य मिलते हैं, उनसे ये अप्रामाणिक हो जाते हैं इनके कथन। और जो हमारे पुरातत्व के विद्वानों ने जो कार्य किया है, उसको ध्यान में रख करके महाभारत पर पुनर्विचार अवश्य किया जाना चाहिए। इन शब्दों के साथ में यह वक्तव्य समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।